कल तकरीबन ढाई घंटे तक ये सर्वे चला था और आज तीन बजे सर्वे एक बार फिर से शुरू होगा, लेकिन उससे पहले मुस्लिम पक्ष चला गया है कोर्ट और उनकी मांग है कि कोर्ट कमिश्नर को हटाया जाए। लेकिन इस बीच में gyanvapi masjid case में व्यासपीठ भी कूद पड़ा। Kashi Vishwanath मंदिर के व्यासपीठ का दावा है कि जहाँ पर ज्ञानवापी मंदिर है उसकी जमीन का मालिकाना हक उनके पास है। आज तक से खास बातचीत में उन्होंने मालिकाना हक से जुड़े हुए दस्तावेज दिखाए।
इस परिवार से ही पूछता हूँ क्योंकि श्रृंगार गौरी के पूजन का अधिकार अभी तक सिर्फ इसी परिवार के पास था। साल में अगर एक दिन पूजा होती थी तो यही व्यास परिवार है जो उस पूजा को करता था। बाद में पाँच महिलावादी जरूर गई वहाँ पर, जो कि जिन्होंने पूरे साल में उनके लिए हर दिन पूजा का अधिकार मांगा। लेकिन ये जो व्यास परिवार है, जो पीढ़ियों से Baba, Baba Vishwanath का जो व्यास पीठ है उसका महंत रहा है। ये बताइए कि आप लोग कब से श्रृंगार गौरी की पूजा कर रहे हैं, क्योंकि पहले तो एक दिन के लिए खुला और अब पूरे साल के लिए खुला है।
हम लोग आनंद काल से पूजा करते चले आ रहे हैं। समझ लीजिए जब से जो है हमारे पूर्वज लोग करते चले आ रहे हैं, उसी तरह से हम लोग करते चले आ रहे हैं चार पाँच सौ वर्षों से।
तो क्या ये ये पूजा वहीं पर होती है जो आपने आ, आ, हमें तस्वीरें दिखाई थी?
जी जी, वहीं पर पहुँचती है पूजा श्रृंगार गौरी की।
लेकिन वहां वहां तो कोई मंदिर है नहीं।
जो मंदिर बना हुआ है दीवार में ना सारी मूर्तियाँ, तो उन्हीं में श्रृंगार गौरी का भी मूर्ति है जो आपको हमने फोटो दिया।
हाँ।
उनमें मुखौटा लगाया जाता है हर साल जो है, और जो दर्शन होता है, फिर उसके बाद रात में मुखौटा आरती पूजा करके उसको हटा दिया जाता है।
और उसके बाद फिर वो बिल्कुल चबूतरे की तरह हो जाता है।
हाँ, चबूतरे में ही है ही है वो।
अच्छा, वो मंदिर जैसा शक, आ, नहीं।
मंदिर का शक्ल नहीं है। मंदिर के लिए लोग किए थे, लेकिन मंदिर के लिए आर्डर नहीं अभी मिला है। अब उसके लिए आगे जो भी हो, सरकार जो भी करे, मंदिर बनने के लिए बहुत लोग जो है उसके लिए।
ये बताइए वकील साहब, इंद्र प्रकाश श्रीवास्तव जो कि इस व्यासपीठ के वकील हैं, हमारे साथ हैं। वकील साहब ये बताइए कि ये जो श्रृंगार गौरी की पूजा से ही ये पूरा मामला शुरू हुआ है इस बार, क्योंकि ये पाँच वादी हैं जो कि गई थी महिलाएँ और उसके बाद से सर्वे की बात आई है। तो एक तो इस सर्वे को आप लोग किस तरीके से देखते हैं, दूसरा ये कि ये ये जो श्रृंगार गौरी का जो विवाद है, क्या ये बिल्कुल नया है या बहुत पहले से चल रहा है?
ये श्रृंगार गौरी का विवाद इस समय नया है। पहले कुछ समय पहले तो दर्शन पूजा वगैरह बंद कर दी गई थी, केवल चैत नवरात्र को ही एक दिन करी जाती थी, समझे गए। उसके बाद ये नया चालू हुआ है कि रोज उसकी पूजा किया जाए। अभी नया वाद दाखिल किया है, कुछ महिलाओं ने दाखिल किया है, बाकायदा उसमें वकील कमिश्नर वगैरह नियुक्त हुए हैं। उसमें हम लोगों को फरीक मुकदमा भी नहीं बनाया गया है, जबकि ओनर्स हम लोग हैं, पुजारी हम लोग हैं। हम लोग को आवश्यक पक्षकार होने के बाद भी उस पक्षकार नहीं बनाया गया है।
क्यों आपको क्यों लगता है ऐसा क्यों है कि आपको क्यों अलग रखा गया, आप तो उसके पुजारी हैं।
हाँ, तो अभी क्या कारण है साजिश के तहत हम लोगों को पार्टी नहीं बनाया गया है? हमको तो पार्टी कॉर्पोरेट करना चाहिए ना पार्टी मुकदमे में कि श्रृंगार गौरी की ओनरशिप इनके पास है, इनसे भी कुछ लिया जाए, देखा जाए, समझा जाए। हम
तो श्रृंगार गौरी की पूजा पीढ़ियों से हो रही है।
पीढ़ियों से हो रही है।
पीढ़ी दर पीढ़ी है ये, मतलब अनादिकाल से ही व्यास परिवार के पास में है। इसमें व्यास पीठ के उत्तराधिकारी बाबू जितेंद्र नाथ हैं, योगेंद्र नाथ जी हैं और आशुतोष व्यास जी हैं।